हाय, क्या आपको back pain, sciatica या स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है और आप ऐसे प्रोफेशन में हैं जहां पर आपको इस back pain के साथ में कई बार ट्रैवल भी करना पड़ता है, जो कि आपके प्रोफेशन की डिमांड है। आपको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है और आप इस चीज़ को लेकर काफ़ी समय से परेशानी में हैं कि क्या ऐसा करूं जिससे कि मेरी जर्नी ईजी हो जाए और मेरी ये प्रॉब्लम और ज़्यादा डिटीरिएट ना हो। हाय, मैं हूं डॉक्टर नीरज, मैं सीनियर कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट और पोस्ट इंजरी एक्सरसाइज स्पेशलिस्ट हूं। आज के इस video में मैं आपको सेवन ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स बताऊंगा जिसको अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप back pain के साथ अपनी जर्नी को ईजीली कंप्लीट कर सकते हैं और आपकी कंडीशन भी डिटीरिएट नहीं होगी। इसमें सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट टिप ये है कि अगर आप खुद ड्राइव करते हैं तो आप कोशिश ये करें कि अपनी सीट को अपने स्टीयरिंग से ना तो बहुत ज़्यादा दूर रखें और ना बहुत ज़्यादा क्लोज रखें। इससे आपकी बैकबोन के जो सॉफ्ट स्ट्रक्चर हैं उसके ऊपर किसी तरह का स्ट्रेन नहीं आएगा और आप कंफर्टेबली बैठकर अपनी जर्नी को कंप्लीट कर पाएंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट टिप ये है कि आप जब भी ट्रैवल करें तो हर थर्टी मिनट के बाद में अपनी जर्नी से एक बार ब्रेक ले लें, अपनी गाड़ी से बाहर आ जाएं और आराम से रोड पर थोड़ी देर के लिए खड़े रहें या थोड़ा टहल लें। उसके बाद में आप वापस से अपनी गाड़ी में आकर बैठ सकते हैं और अपनी जर्नी को कंटिन्यू कर सकते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट टिप यह है कि जब आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं तो आप ये कोशिश करें कि अपनी गाड़ी में जो टायर का प्रेशर है उसको हल्का सा कम कर लें, ताकि रोड के ऊपर जब भी बम्प्स आएंगे तो उसका आपकी बॉडी पर इम्पैक्ट कम हो जाएगा और आपकी बैक के जो सॉफ्ट स्ट्रक्चर्स हैं उनको नुकसान होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे। अगला इंपॉर्टेंट टिप ये है कि आप अपनी गाड़ी में या तो स्वाइवल सीट जो कि रोटेट हो जाती है उसको यूज़ करें या आप अपनी गाड़ी में बैठने और उतरने के पैटर्न को चेंज करें। आपको क्या करना है, पहले आराम से सीट पर बैठ जाना है और उसके बाद में दोनों पैरों को अंदर लेना है। इसी तरह से गाड़ी से उतरते समय घूमकर पहले अपने दोनों पैरों को बाहर की तरफ रखना है और उसके बाद में खड़े होना है। स्वाइवल सीट्स जो कि आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रही हैं, इस पर्पज़ के लिए काफ़ी यूज़फुल होती हैं, आप उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी आप ट्रैवल करते हैं तो अपनी गाड़ी में बैक सपोर्ट कुशन ज़रूर यूज़ करें। ये आपकी बैकबोन की शेप को मेंटेन करने का काम करता है, साथ ही साथ आपको एक कंफर्टेबल पोजीशन में भी बैठने में हेल्प करता है। अगर आपके पास बैक कुशन नहीं है तो आप एक सिंपल टॉवल ले सकते हैं, उसको फोर फोल्ड करके बैक के पीछे की तरफ लगा सकते हैं, ये भी आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसके अलावा जब भी आप ट्रैवल करते हैं तो आप अपनी गाड़ी में एक हॉट वाटर बैग या हीटिंग पैड ज़रूर रखें, जिसको कि आप गाड़ी के पावर सोर्स से ही यूज़ कर सकते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल में जब भी आपको लगे कि बैक के मसल्स टाइट हो रहे हैं या आपको अनईजी फील हो रहा है तो आप थोड़ी देर इस हीटिंग पैड को या हॉट वाटर बैग को अप्लाई करेंगे, इससे आपको इमीडिएटली रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा जब भी आप गाड़ी को ड्राइव करें तो कोशिश करें कि अपने हैंड्स की पोजीशन इस इस तरह से 150 टाइमिंग के हिसाब से रखें, यानी कि एक बजकर पचास मिनट की जो पोजीशन होती है उस पोजीशन में आप रखें। इससे आपकी बैक को सपोर्ट मिलता है और आपकी सीट पर स्टेबिलिटी भी इम्प्रूव होती है। साथ ही साथ back pain को कंट्रोल करने में यह पोजीशन काफ़ी हेल्पफुल भी होती है। ये जो सात टिप्स मैंने आपको अभी बताया, अपनी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के समय में अगर आप इन टिप्स को अप्लाई करते हैं तो आपकी जर्नी काफ़ी सेफ, लेस पेनफुल और एंजॉयबल रहेगी।